अब आगे बढ़तें लकनों में चाचा और भतीजे की बैठक होगी खबर है कि शनिवार को दोनों नेताओं के बीच फोन पर बात कित हुई थी जिसमें रविवार को बैठक के बाद तही की गई थी और कल किसी कारणवश बैठक नहीं हो पाई तो आज वो बैठक होने जा रही है और आज की बैठक में सीटों के मुद्दे पर दोनों नेताओं के बीच बात चीत होगी तो दोनों नेताओं की फोन पर बात हुई थी लेकिन आज बैठक होने जा रही है और अखिलेश और श्वेपाल की बैठा काज लखनों में होने जारी है कल ये मुलाकात होनी थी लेकिन किसी कारण वर्ष मुलाकात नहीं हो पाई लेकिन सीट श्वेरिंग को लेकर आज ये दोनों निता एक साथ बैठेंगे और मंतन करेंगे अब आज होने वाली मुलाकात पर भी लगाता नसर होगी दरसल कुछ वक्त पहले की चाचा भतिजे के बीच गटबंधन का एलान हुआ है आपको याद होगा और अब सपा प्रसपा के बीच में सीट शेरिंग होनी है मिलकर चुनाव लड़ रही हैं दोनों ही पार्टियां कितनी सीटे मिलती हैं शेपाल यादव की प्रगतिशिल समाजवादी पाजी को इस पर मंतन हो रहा है और शेपाल यादव की माने तो अखिलेश के साथ सीटों को लेकर कोई जगड़ा नहीं है अब अखिलेश को नेता उन्होंने माल लिया है ये वो पहले भी कह चुके हैं कि उनके नेता अखिलेश के आदव ही है और सीटों को लेकर कोई विवाद नहीं है अलाकि आज बैठव होने जा रही है और सीट शेरिंग को लेकर ये दोनों ही नेता बंधन करेंगे हम अज़र शूपाल यादव जी है प्रसपा के दास्ट्य देख शूपाल जी अब तारिखों का अलान हो गया अब सबकी मिगाएं इसी बात पर हैं कि कितनी सीटें आपको मिलेंगी देखे हम दोनों मिलकर के चुनाओ लड़ेंगे अब हमने अखले स्याजव को नेता मानी जिया है तो अब सीटों का हमारे हाँ कोई जगडा नहीं है अब बैटक के बात हो रही है तो फिर सपा भी पीछे नहीं है समाजवादी पार्टी ने 12 जनवरी को पार्टी कारेले पर बड़ी बैटक बुलाई है बैटक के लिए सभी सायोगी दलों को बुलाए किया थे बिल्कुल दर असल सिर्फ श्रपाल ही नहीं गटबंधन में श्रामिल सभी दलों के साथ सीट शेरिंग पर चर्चा होनी है उमीद है कि बैठक के बाद एलान भी कर दिया जाएगा तो गटबंधन में अभी सीट फाइनल नहीं हुई है और ये बहुत बड़ी चुनावती हो गया खलेश यादों के लिए कि वो सबको एक साथ लेकर चले सीटों पर भी उनकी किसी भी तरीके से दिक्कत सामने ना आए क्योंकि सीट शेरिंग पर अभी तक कोई चर्चा नहीं हुई है लगातार ये बाते कही जा रही है गटबंधन में जो दल हैं उनकी तरफ से कि कोई दिक्कत नहीं है सीटों को लेकर हमारा मकसद है भाजपा को हराना लेकिन सीट शेरिंग को लेकर आज फैसला संभाव है और सपा के 22 वाले जो सहयोगी है उनकी जानकारी हम आपको दे रहें देखिए महान दल है रालोध है सुभासपा है और इसके साथ ही गोजवाना गरतंत्र पार्टी भी है इसमें जनवादी सोशलिस्ट पार्टी जो की इस बार समाजवादी पार्टी के साथ मिलकर चुनावी मैदान में है अपना दल के है और कांशीराम बहुजन मूल समाजवादी पार्टी ये भी गटवंधन में है तो ये तमाम दल हैं जो की समाजवादी पार्टी के साथ मिलकर चुनावी मैदान में इस बार उतर रहे हैं जिसमें प्रसपा भी है सुभासपा भी है रालोध भी है और आज सीट शेरिंग को लेकर माना जा रहे है कि कुछ फैसला सामने आ सकता है क्योंकि बैठक होने जा रही है समाजवादी पार्टी की तरफ से आगे बढ़ते हैं योपी चुनाव के तारिकों के एलान के बाद दल बदल भी तेज हो क्या है सपा एक बार फिर कॉंग्रिस को बड़ा जटका देने जा रही है उस्तर प्रधेश में दरसल कॉंग्रिस सचेव इमरान मसूद आज अपने करीबियों और समर्थकों के संग बैठक करेंगे और उनसे बात करने के बाद सपा में जाने का फैसला वो लेंगे बिल्कुल जया और एविपी गंगा से बाचित में इमरान मसूद ने साफ कर दिया कि वो सपा का दामन थामने जा रहे हैं मुद ने का कि वो अपने समर्थकों से बात करके समाजवाधी पार्टी में शामिल होंगे और उसका जो आखरी अनांस्मेंट है वो सकते हैं आज कर भी दें इमरान मसूद इतरबरदेश में समाजबाधी पार्टी और भारचवा के बीच में सीधी टकर होती भी बन रही है उस परिस्तिती के अंधर हम भातिजंता पार्टी के किसी भी रूप में परोग्ष रूप से पर्तियक्ष रूप से हम उनके साधक बन जाए वो मेरे लिए मुम्किन नहीं है इसलिए मैंने तेह किया किल अपने साथियों से मश्वरा करकर साथियों से बात करकर कि मैं समाजवादी पार्टी के साथ इस चुनाओं के अंदर जाने का काम करूँ उत्तर परदेश के अंदर जो काम अकलेश यादव जी की सरकार ने किये, मैंने पहले भी कहा था, कि अकलेश जी ने नौजवानों के लिए जो काम किये हैं, वो मील का पत्थर हैं, अकलेश जी के किये हुए काम पांच साल के जो उनकी सरकार के अंदर किये गए थे, उन अधूरे कामों को पूरा करने के अंदर पूरे 5 साल भारते जंता पार्टी ने फीता काटने में लगा दिये तो दिपार इमरान मसूद आज हो सकता है कि ये ऐलान भी कर दे क्योंकि लगातार जब विपी गंगा से बातचीत कर रहे हैं तो वो ये संकेत दे रहे हैं कि उनका मन बदल रहा है लेकिन क्या समाधवादी पार्टी वो जोईन करते हैं ये देखना होगा